नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप अच्छे होंगे, तंदुरुस्त होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। आप लोगों ने बहुत सारी kachori खाई होगी। आज कुछ अलग kachori बनाने वाली हूँ, जो है soyabean ki kachori, जो खाने में बहुत ही टेस्टी है और आप इसे मेहमानों को सर्व करेंगे तो वे भी आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम kachori की स्टफिंग तैयार करेंगे। स्टफिंग बनाने के लिए हम पहले एक पैन लेंगे। पैन गरम होने के बाद हम इसमें दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल गरम होने के बाद इसमें थोड़ा जीरा, थोड़ी काली मिर्च पाउडर डालेंगे। अब हम इसमें दो कटे हुए प्याज डालकर हल्का ब्राउन होने तक भुनेंगे। प्याज हल्के ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच बेसन डालेंगे। अब इसे मिक्स करेंगे। अब इसमें एक बाउल पीसी हुई सोयाबीन डालेंगे। मैंने सोयाबीन को पहले ही उबालकर इसका सारा पानी निकाल कर मिक्सी में ग्राइंड कर लिया था। इसे भी थोड़ा फ्राई करेंगे। अब इसमें आधी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा धनिया पाउडर डालकर मिक्स करेंगे। इसे थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे और अब मैं इसमें एक उबला हुआ आलू मैश करके डालेंगे और मिक्स करेंगे। अब इसमें कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और लास्ट में हरा धनिया भी डालेंगे। इसमें थोड़ी सी पान मेथी भी ऐड कर देंगे। पान मेथी से मसाले में खुशबू और स्वाद दोनों बढ़ जाता है। अब हमारा मसाला बनकर रेडी है। अब हम kachori बनाने के लिए आटा गूंथ लेंगे। इतने में हमारा मसाला ठंडा हो जाएगा। तो इसके लिए मैं एक बाउल मैदा लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। अब इसमें थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे। अब इसमें तीन चम्मच घी डालेंगे मोयन के लिए और इसे हाथों से मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा गूंथ लेंगे। मैंने आटा गूंथ लिया है। अब इसे 10 मिनट तक ढककर छोड़ देंगे। आटे को रखे हुए मुझे 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम आटे की छोटी छोटी लोइयां बनाएंगे। अब हम एक लोई लेकर बेल लेंगे और अब इसे इस तरह फोल्ड करके इसमें सोयाबीन वाली स्टफिंग डालेंगे। हम इसमें दो चम्मच स्टफिंग डाल कर रहे हैं। अब इसे अच्छे से बंद कर देंगे और हथेली से इस तरह से थोड़ा सा दबा देंगे। अब हम इसी तरह सारी कचौरियाँ बना लेंगे। अब हम kachori फ्राई करने के लिए पैन में ऑयल डालेंगे। ऑयल गर्म होने के बाद इसमें kachori डालेंगे और मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। देखिए हमारी kachori अच्छे से ब्राउन हो गई है। अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह हमारी सारी कचौरियाँ फ्राई कर लेंगे। हमारी कचौरियाँ बनकर तैयार हैं। आप इसे धनिया की चटनी और टमाटर की मीठी चटनी के साथ सर्व करें, आपको बहुत अच्छी लगेगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपको हमारी soyabean kachori कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं कल एक नई रेसिपी के साथ, तब तक गुड बाय।